Hello everyone, welcome to my channel. जय महाकाल, जय जय श्री राधे। अगर आप घर में लड्डू गोपाल की प्रतिमा की सेवा करते हैं तो आपको उनके कमरे की स्वच्छता और शुद्धता बनाए रखने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। vastushastra के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें उस कमरे में नहीं रखना चाहिए और लड्डू गोपाल जहाँ विराजते हैं वहाँ तो बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। आइए जानते हैं वास्तु के नियम के अनुसार कौन सी वे पांच चीज़ें हैं। लड्डू गोपाल की सेवा करने को बहुत ही पुण्य कर्म माना जाता है कि जिस तरह एक छोटे बच्चे को पूरी देखभाल के साथ रखा जाता है, उसी तरह श्री कृष्ण के इस बाल स्वरूप को भी किसी बच्चे की तरह ही प्रेम और देखभाल की जाती है। vastushastra के अनुसार अगर आपके घर में लड्डू गोपाल रखते हो तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे vastushastra के अनुसार आप जिस कमरे में लड्डू गोपाल रखते हैं वहाँ पर आपको पूजा घर है, आपको वहाँ पर कुछ चीज़ें को रखने से बचना चाहिए। टूटी फूटी मूर्तियाँ ना रखें। टूटी फूटी मूर्तियाँ घर में नकारात्मक ऊर्जा को लेकर आती हैं, इसलिए आपको घर में टूटी फूटी मूर्तियाँ नहीं रखनी चाहिए। खासतौर पर आपको लड्डू गोपाल के पास टूटी फूटी मूर्तियाँ नहीं रखनी चाहिए, इससे लड्डू गोपाल की सेवा करने की कृपा आपको नहीं मिल पाती है। लड्डू गोपाल जिस कमरे में रहते हों उनके पास गंदे या पहने हुए कपड़े नहीं रखने चाहिए। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है। इसलिए जिस कमरे में लड्डू गोपाल विराजमान है वहाँ पर गंदे धुले हुए कपड़े रखने से परहेज करें। लड्डू गोपाल को भोग लगाने के बाद रखें नहीं वहाँ पर आसपास जूठी थाली। आप घर में लड्डू गोपाल की सेवा करते हैं तो आपको इस बात का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आप जब भी लड्डू गोपाल को भोग लगाएं तो भोग लगाने के 10 मिनट के बाद ही थाली वहाँ से हटा लें, क्योंकि भोग लगाने के बाद थाली जूठी हो जाती है। ज़्यादा लंबे समय तक लड्डू गोपाल के पास जूठी थाली नहीं रखनी चाहिए। सजावटी वस्तुएं भी ना रखें। आप जिस कमरे में लड्डू गोपाल को रखते हैं उस कमरे में सजावटी वस्तुएं भी ना रखें। बहुत ज़्यादा फालतू चीज़ों से सजावट किया गया कमरा भी बहुत अस्त व्यस्त लगता है, इसलिए लड्डू गोपाल के कमरे को हमेशा साफ सुथरा और हवादार बनाने की कोशिश करनी चाहिए। पत्थर, नग या कोई राशि रत्न वाली धातु ना रखें। बहुत से लोग घर में सकारात्मक ऊर्जा के लिए कोई चमत्कारी पत्थर या फिर कुछ लकी चीज़ें रखते हैं, जैसे लड्डू गोपाल के कमरे में इन चीज़ों को रखने से परहेज करें, क्योंकि जिस कमरे में स्वयं लड्डू गोपाल विराजते हैं वहाँ पर वातावरण सुखमय और सकारात्मकता बनी रहती है। लड्डू गोपाल की ऊर्जा में कभी भी इन सब अलग ऊर्जाओं को शामिल नहीं करना चाहिए। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। जय Mahakal. Thank you for watching.